नमस्कार दोस्तों, क्या हालचाल सभी के? I hope सभी हेल्दी हैं, कंसिस्टेंटली प्रिपेयर करें। तो मेंस के ये शॉर्ट वीडियोस की सीरीज में एक और शानदार सेशन, तो सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है सेशन एंड तक देखना है, ज्यादा से ज्यादा आगे शेयर करना है। आप लोग शेयर करेंगे तो ये इस छोटे चैनल को थोड़ा रिकॉग्निशन मिलेगा, बच्चों को पता चलेगा कि भाई ऐसा भी चैनल है जो मेंस का अच्छा कंटेंट देता है। ठीक है जी, अब आ जाते हैं आज के सेशन पे। आज का आपका सेट क्या है? मशीन इनपुट आउटपुट है, number based machine input output है। हर स्टेप में एक नया पैटर्न है, बट साथ में दो चीजें और है। एक तो फिल इन the blanks है और दूसरा कुछ स्टेप्स आपको ऐसे मिलेंगे जो गलत होंगे, मतलब वहां पर एक एलिमेंट कहीं ना कहीं गलत है, वो भी आइडेंटिफाई करना है। तो दो दो चीजें एक बार जल्दी से आप लोग अटेम्प्ट कर लीजिए, पॉज करके आप लोग अटेम्प्ट कर सकते हैं। मैं फिर सीधा सोल्यूशन स्टार्ट करूंगा। ठीक है जी, कर लिया अटेम्प्ट। सो let's start यार, इनपुट से स्टार्ट करेंगे। अपने को कुछ नंबर दे रखे हैं, पांच नंबर, हर नंबर में क्या है सर, छह छह डिजिट्स है। तो सीधा स्टेप नंबर वन पे अटैक करेंगे, कंपैरिजन स्टार्ट करते हैं। Two five two one three six को कंपेयर कर रहे हैं हम आर फाइव और जी के साथ। तो भाई तीन एलिमेंट है सर मेरे पास और ऊपर छह डिजिट्स है, तो दो दो का पेयर मेरे दिमाग में सबसे पहले आया। क्यों? क्योंकि दो दो का मैं पेयर बनाता हूं तो बेसिकली मेरे पास तीन एलिमेंट क्रिएट हो सकते हैं। ठीक है जी, अब सबसे पहले टू फाइव पे नजर डाला, टू फाइव पे नजर डालते ही यार ये जी के साथ सीधा रिलेशन दिख रहा है, कारण जी का वैल्यू सात होता है, आर का अठारह लिख लो, जी का वैल्यू सात होता है और ये दो प्लस पांच करके मैं सात आराम से अचीव कर सकता हूं। अब इसको जल्दी से एक बार वेरीफाई किया सेकंड एलिमेंट के साथ, नाइन सेवन, नौ प्लस सात कितना होता है सोलह, सोलह के करस्पॉन्डिंग पी। तो भाई ये पैटर्न क्या हो गया, ये पैटर्न आइडेंटिफाई हो चुका है, वेरीफाई हो चुका है। नेक्स्ट टारगेट है कि टू और फाइव से, टू और वन से फाइव कैसे निकालें। तो एक बेसिक चीज जो मेरे दिमाग में आ रही है वो ये कि दो का स्क्वायर लिखूं, एक का स्क्वायर लिखूं और दोनों को जोड़ दूं, मतलब स्क्वायर ऑफ डिजिट्स और उसके बाद उनका sum, sum of square digits कर दो। ठीक है जी, सम ऑफ स्क्वायर डिजिट्स किया, पांच मिल रहा है। इसको वेरीफाई किया छह और चार के साथ, छह का छत्तीस, चार का सोलह, छत्तीस प्लस सोलह कितना, फिफ्टी टू, बावन सर, वेरीफाइड हो गया कि नहीं हो गया। अब बारी है कि सर ये थ्री सिक्स से आर कैसे निकला, ये भी बड़ा सिंपल दिख रहा है सर। थ्री प्लस सिक्स अगर मैं करता हूं तो मेरे पास नाइन आता है, नाइन की करस्पॉन्डिंग क्या होता है सर, आई होता है, आई के बिल्कुल रिवर्स क्या होता है सर, are. अब इसको जल्दी से कंफर्म कर लेते हैं फोर टू से, फोर प्लस टू कितना होता है, सिक्स होता है, सिक्स के करस्पॉन्डिंग एफ आता है, एफ के बिल्कुल रिवर्स क्या होता है, you. Done sir, confirmed और नॉट, एक बार कंफर्म कर दीजिएगा आप लोग भी, कंफर्म्ड और नॉट, तीनों के तीनों बहुत ही शानदार पैटर्न आइडेंटिफाइड। ठीक है सर, आइडेंटिफाइड, वेरीफाइड। चलो जी, तो फिर हमको क्या निकालना है सर, ब्लैंक ए निकालना है। किसके लिए, एक दो तीन, इसके लिए निकालना है। तो अभी आपको ब्लैंक ए लिख देता हूं मैं फटाफट से, हो सकता है बाद में मैं इरेज कर दूं तो साथ में देख लेना। पांच और आठ तेरह, तेरह के करस्पॉन्डिंग क्या आ जाएगा, एम आ जाएगा, लास्ट एलिमेंट एम। बीच में जीरो टू जीरो का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर फोर आ जाएगा सर यहाँ पे।
वन और थ्री, वन और थ्री का वन प्लस थ्री कितना आ जाएगा? फोर आ जाएगा। फोर के करस्पॉन्डिंग डी, डी के बिल्कुल रिवर्स क्या आ जाएगा? डब्ल्यू आ जाएगा। तो क्या आ गया सर? ये आपका ब्लैंक है। चलिए जी, तो फिर स्टेप नंबर टू की ओर बढ़ते हैं। हाँ जी, अब याद रखिएगा ये येलो हाईलाइटेड सेंटेंस है या येलो हाईलाइटेड स्टेप है, इसका मतलब इसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई गलती जरूर होगी। ठीक है जी, तो ध्यान देते हैं। जैसे सबसे पहले हमने ध्यान दिया कि आर फाइव जी से इसने के पी ई निकाला है। हो सकता है ये गलत भी हो, बट इतना रिस्क तो लेना पड़ेगा ना। आ, आर से के, आर का लिख लेते हैं अठारह, जी का लिख लेते हैं सात, इसका ग्यारह लिख लेते हैं, सोलह लिख लेते हैं, पांच लिख लेते हैं, जस्ट के पैटर्न आइडेंटिफिकेशन हमारे लिए इजी हो जाएगा। साथ में अल्फाबेटिकल प्लेस वैल्यू लिखने से क्या होता है कि सारे पैटर्न्स देखना थोड़ा आसान हो जाता है। तो ये मैंने काम पहले ही कर लिया। हाँ जी, तो चलिए अब देखना स्टार्ट करते हैं। देखना क्या है सर, सीधे ही पता चल गया, ये अठारह और सात लिखते ही दोनों को माइनस किया तो ग्यारह आ रहा है, ग्यारह के करस्पॉन्डिंग क्या आ रहा है। अठारह और सात प्लस करने पे तो पच्चीस आएगा, बट सर इनका अगर आप एसओडी करते हो one plus eight plus seven तो कितना आता है, तो सर सिक्सटीन आता है। सिक्सटीन ये रहा, सिक्सटीन के करस्पॉन्डिंग पी, दिस इज डन। हो गया कि नहीं हो गया? अब ये जो बीच में पांच है, पांच के करस्पॉन्डिंग क्या आता है ई, वो ये सीधा लिख दिया, सीधा पैटर्न आइडेंटिफाइड, सीधा पैटर्न आइडेंटिफाइड। एक बार सर कंफर्मेशन मिल जाए तो मजा आ जाएगा। Let's see you fifty two वाला क्या हमें ई जे जी दे रहा है कि नहीं दे रहा है, अभी देख लेते हैं। ये इक्कीस है सर, ये सोलह है, दोनों का माइनस कितना है पांच, पांच के करस्पॉन्डिंग ई, दो प्लस एक तीन, छह प्लस तीन नौ, नौ प्लस एक दस, दस के करस्पॉन्डिंग जे, fifty two five plus two किया सेवन, सेवन के करस्पॉन्डिंग कितना है जी। डन सर, आ गया, वेरीफाई हो गया। अच्छा अब इसमें गलत कौन सा है ये भी तो आइडेंटिफाई करना है। इसमें गलत कौन सा है, ये दोनों तो गलत नहीं थे, ये तो एकदम सही आ रहे हैं। ब्लैंक क्या था सर, डब्ल्यू फोर एम था। डब्ल्यू फोर एम से ये क्या चाहता है, क्या निकले, जे I D निकले सर। तो ये तेईस रख दिया, ये तेरह रख दिया, दोनों का माइनस सर दस लिखा हुआ है, तीन दो पांच, पांच तीन आठ, आठ एक नौ आई लिखा हुआ है, चार का करस्पॉन्डिंग डी, बिल्कुल सर ये भी सही है। एम ट्वेंटी एच से ई एल एफ निकालना है तो एम का सर तेरह है, एच का आठ है, तेरह माइनस आठ ये जम गया सर। अच्छा जी, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह प्लस एक बारह, बारह करस्पॉन्डिंग एल जम गया। टू प्लस जीरो कितना होता है, two plus zero sir two ही होता है, टू के करस्पॉन्डिंग बी आना चाहिए था, पर यहां पर क्या आया है एफ, ये गलत मिल गया सर, ये गलत मिल गया। ये एक्चुअल में यहां पर करेक्ट क्या होना चाहिए था, E L F sir wrong है, इसकी जगह ई एल बी होना चाहिए था। मिल गया सर गलत वाला, और सही वाला भी बता दिया आपको, गलत वाला मिल गया और सही वाला क्या होगा ये भी बता दिया, ई एल बी हो जाएगा। ठीक है जी, आ जाओ स्टेप नंबर थ्री में सर, के पी ई से एल क्यू एफ निकाल रहे हैं। ठीक है जी, एक बार आ जाओ देख लेते हैं, कंपैरिजन कर लेते हैं फटाफट से। के पी ई से एल क्यू एफ, तो ये तो सर लिखते ही सीधा ही पता चल गया पैटर्न, ये तो लिखा लिखते लिखते सीधा ही पैटर्न पता चल गया। कैसे सर? यार के प्लस वन एल है, पी प्लस वन क्यू है, ई प्लस वन एफ है, ये तो इसमें कुछ लिखने का अल्फाबेटिकल प्ले कुछ जरूरत ही नहीं है, ये तो सीधा लिखते लिखते ही आइडिया लग गया। अच्छा सर आगे कंफर्म कर लेते हैं, ई जे जी और इसका जी एल आई। सर इस बार प्लस वन नहीं है, इस बार प्लस टू है, इस बार प्लस वन नहीं है, इस बार प्लस टू है। अच्छा जी लेट्स मूव अहेड, आगे बढ़ते हैं, जे I D में देख लेते हैं। जे I D का क्या है? जे I D का सर एम एल जी निकाला है, plus three plus three plus three है, तो pattern identified sir, pattern identified. सबसे पहले प्लस वन, फिर इसके बाद प्लस टू, फिर sir plus three, I am sure ये वाला अगर आप देखोगे तो प्लस फोर आ रहा होगा और this one will be plus five. हाँ जी, जेसीआई से जो ब्लैंक बी निकालना है वो क्या हो जाएगा, प्लस फाइव हो जाएगा। ठीक है सर, प्लस फाइव करके आपको जल्दी से ब्लैंक बी भी बता देता हूं। आ, किससे निकालना है, जेसीआई से। जे दस, दस पंद्रह के, दस प्लस पांच कितना हुआ, ओ आ गया। सी तीन, तीन प्लस पांच आठ, आठ के करस्पॉन्डिंग एच आ गया। आई, आई मतलब नौ, नौ प्लस पांच चौदह, इसके करस्पॉन्डिंग सर आपका एन आ गया। डन, कंफर्म कर दीजिएगा। हो गया कि नहीं हो गया? बिल्कुल सर हंड्रेड परसेंट हो गया, कोई टेंशन ही नहीं है इसमें। तो स्टेप नंबर फोर पे आ जाओ, एक बार फिर से ब्लैंक्स देखेंगे। L Q F, wait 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 wait, L Q F से ये निकाल रहा है छह सात एक दो एक, आगे क्या है सात दो एक तीन छह छह नौ। सेम नंबर ऑफ डिजिट्स नहीं है, इंपॉर्टेंट बात ये देखो नीचे ऐसा नहीं है कि सभी में सेम नंबर ऑफ डिजिट्स है सारे नंबर्स में। ठीक है सर, ये तो समझ गए, कंपैरिजन कर लो ना। एल क्यू एफ तो लेटर की लैंग्वेज है, ये नंबर की है, कॉमन कर लो तो एल का बारह लिख देते हैं, क्यू का सत्रह लिख देते हैं, एफ का छह लिख देते हैं। लिखते ही समझ आ गया पैटर्न, लिखते ही समझ आ गया पैटर्न आपको आया। एल क्यू एफ का अल्फाबेटिकल प्लेस वैल्यू जैसे लिखा लिखते ही समझ आ गया। कैसे सर? अरे यार देखो ना, ये बिल्कुल बस रिवर्स में लिख दिया, छह फिर सात फिर एक फिर दो फिर एक। अच्छा इसको कंपेयर कर लेते हैं sir, E sorry G L I से तो निकालना है, ठीक है, इससे नहीं कर पाएंगे कंपेयर। एम एल जी वाले से देख लेते हैं, M L G seven two one three one, तो तेरह लिखा, बारह लिखा और सात लिखा, तो सात दो एक तीन एक, बस। अल्फाबेटिकल प्लेस वैल्यू लिखो, उसको बिल्कुल रिवर्स ऑर्डर में लिख दो, उसको बिल्कुल रिवर्स ऑर्डर में घुमा के लिख दो, बस इतना सा काम हुआ। ठीक है सर, तो फिर निकाल लेते हैं, ब्लैंक सी भी बता देते हैं अभी आपको, ब्लैंक सी भी बता देते हैं। आ, इसका निकालना है ना, दिस इज सेवन, ये ट्वेल्व है, ये नाइन है, नौ दो एक सात, नाइन टू वन सेवन आ जाएगा। सर बिल्कुल उल्टे से रीड करो, नाइन टू वन सेवन वो आ जाएगा। आ जाओ स्टेप नंबर फाइव, पांचवा और फाइनल स्टेप है, और ये भी एक ऐसा स्टेप है जिसमें कोई ना कोई एलिमेंट क्या आएगा, रॉन्ग आएगा, है ना। तो थोड़ा सा ध्यान से let's see sir, six seven one two one से एटी नाइन, बाकी जगह दो सौ पंद्रह, कहीं पे दो सौ बारह, बारह सौ दस, एक सौ सत्ताईस। अच्छा अच्छा, okay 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 okay, consistency नहीं है, ऐसा नहीं है कि सारी जगहों पे सेम हो रहा है, ठीक है। हम्म, और क्या है? और सर ये ब्लैंक सी है, बी है, कंसिस्टेंसी नहीं, एटी नाइन स्क्वायर करके नहीं सर ऐसा कुछ नहीं बोल रहा। एडिशन करें तो छह प्लस सात तेरह, तेरह, हम्म, ऊपर भी ऐसा नहीं है कि या ऊपर कंसिस्टेंट है, नहीं, ऊपर वाले जो नंबर्स है उनमें भी same same number of digits नहीं है। अच्छा एक बार सारों का देखें तो सही, seven two one three one two one two double six one nine. Guys this is very very interesting यार, क्योंकि सीधा सीधा मुझे पैटर्न नहीं मिल रहा था, तो मैं एक बार ऐसी ऑब्जर्वेशन कर रहा था, सीधा सीधा आइडेंटिफाई करने में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था। जब भी आपको भी हो ना, थोड़ा सा अपने आप को अपनी थॉट प्रोसेस से बाहर ले आया करो और चीजें अलग तरीके से ऑब्जर्व करना स्टार्ट करो। तो मैंने सोचा ऐसे ही ऑब्जर्व करते हैं कि क्या नंबर्स वगैरह है। तो मैंने ये छह छह नौ से जो ये बारह सौ दस आया है ना, इसने मुझे बड़ा वैसे किया, मतलब इसको देखते ही मुझे एक पैटर्न दिखाई दिया। आपको भी दिखा कि नहीं दिखाई दिया? ऐसे ऑब्जर्वेशन कर रहा था, देखते देखते यार ये पैटर्न मिला कि इन दोनों को मैं अगर जोड़ता तो मेरे को बारह मिल रहा है और इन दोनों को मैं जोड़ता तो मुझे दस मिल रहा है। अब कमाल की बात यह है कि इनिशियली सिर्फ इसको देखे तो ऐसा लगेगा पहली दो डिजिट्स का पेयर बना दिया, आखिरी दो डिजिट्स का पेयर बना दिया, उनको ऐड करके लिख दिया, बट इतना सिंपल तो नहीं था, नहीं तो मुझे पहले ही दिख जाता अगर यही पैटर्न होता तो, क्योंकि छह प्लस सात तो तेरह होता है, एक प्लस दो तीन होता है, ऐसा तो कुछ होता नहीं, ऐसा तो कोई पैटर्न नहीं आ रहा। और इसमें क्या है सर, और इसमें थोड़ा सा मैं ध्यान से देखूं तो ये दोनों के दोनों क्या है सर, इवन नंबर्स है, ये दोनों के दोनों क्या है, ऑड नंबर्स है। अब सर ये थॉट प्रोसेस मैं फिर से फर्स्ट वाले पे लेकर गया और देखा मैंने सिक्स प्लस टू अगर मैं कर देता हूं तो मुझे एट मिल रहा है, seven plus one plus one अगर मैं कर रहा हूं तो मुझे नाइन मिल रहा है। तो बेसिकली ये क्या कर रहा है, इवन नंबर्स का सम और ऑड नंबर्स का सम लिख रहा है और कुछ नहीं, पहले इवन का सम फिर ऑड का सम। तो देख लो यार कहां पर अपने से गलती हुई, जैसे सी वाला है, टू आ जाएगा, ठीक है सर, टू आ रखा है। और बाकी nine plus one ten, ten plus seven seventeen आएगा। बट सर यहाँ तो फिफ्टीन आ रहा है, ये रॉन्ग है, 215 रॉन्ग है आपका। 215 की जगह क्या आना चाहिए, 217 आना चाहिए। बाकी आप कंफर्म कर लो, जैसे कि टू है, टू का टू लिख दिया, seven plus one nine nine, seven plus one eight eight three eleven eleven plus one twelve, ये आपने कर ही लिया था, इसका और कर लो, आठ चार बारह, पाँच प्लस एक छः, छः प्लस एक सात, बाकी कंफर्म हो रहे हैं। हाँ जी डन, मजा आया। अच्छा सेशन अगर अच्छा लगा हो तो आपका सिर्फ दो मिनट लूंगा। मेरा नया कोर्स लॉन्च हो चुका है, जो बच्चे आरआरबी को टारगेट करना चाहते हैं और आरआरबी में भी मेंस को स्पेसिफिकली अच्छे से टारगेट करना चाहते हैं, उनके लिए ये बैच है। क्वांट्स सिंह सर पढ़ाएंगे, रीजनिंग मैं खुद पढ़ाऊंगा। जो बच्चे सिंह सर से नहीं पढ़े, हमारे यूट्यूब चैनल को विजिट करके आप वहां पर क्वांट्स के सेशन मेंस के देख सकते हैं, वो सब सर नहीं पढ़ाए हैं, अच्छा पढ़ाते हैं, आपको अच्छा कंटेंट करवाते हैं। तो क्वांट और रीजनिंग दोनों है, जिसमें टोटल हम 35 सेशन रीजनिंग के और 35 क्वांट्स के करवाएंगे, जिसमें टॉपिक वाइज आपको पूरा कंप्लीट करवाया जाएगा। अच्छा, इसके साथ साथ एक और चीज है, प्री का भी हम ऐसा नहीं कि बिल्कुल आप लोगों के ऊपर ही छोड़ रहे हैं, प्री के भी टोटल 18 रीजनिंग के मॉक सेशंस करवाएंगे, फुल पेपर्स करवाएंगे और 18 ही आपके क्वांट्स के भी फुल पेपर्स करवाएंगे, फुल पेपर्स करवाए जाएंगे, 18 रीजनिंग के और 18 ही आपके क्वांट्स के। तो आपकी प्री की भी एक अच्छी प्रैक्टिस आप लोगों को करवाई जाएगी, ठीक है जी। अब इसके अलावा जब प्री का एग्जाम हो जाएगा तो 4 mains level पेपर क्वांट्स के और 4 mains level <coughs> पेपर रीजनिंग के, ठीक है जी। <coughs> सॉरी, ये भी करवाए जाएंगे after pre exam, after prelims exam. हाँ जी, तो इतना सारा, इतना सारा कंटेंट आपको दिया जाएगा वीडियो कोर्स के फॉर्म में, लाइव क्लासेस के फॉर्म में, जो बाद में आप रिकॉर्डेड फॉर्म में भी देख सकते हैं। जैसी लाइव क्लास खत्म होती है उसके आधे घंटे के अंदर अंदर रिकॉर्डेड फॉर्म में भी क्लास अपलोड की कर दी जाती है। तो जो बच्चे टाइम सेव करना चाहते हैं वो टाइम सेव कर सकते हैं, जो लाइव अटेंड करना चाहते हैं वो लाइव भी अटेंड कर सकते हैं, ऐप पे भी, साइट पे भी, मतलब आप मोबाइल से भी एक्सेस कर सकते हैं और अपने लैपटॉप और कंप्यूटर से भी एक्सेस कर सकते हैं। एड्रेस आपको मिल जाएगा, लिंक्स <coughs> बॉटम <coughs> सॉरी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप ऐप और वेबसाइट दोनों को विजिट कर सकते हैं, ठीक है। फिर भी कोई मन में क्वेरी रह जाए रिगार्डिंग द कोर्स तो व्हाट्सएप नंबर ये रहा, टेलीग्राम आईडी ये रही, बेझिझक आप मैसेज कीजिएगा, सोचिएगा नहीं पूछूं कि नहीं पूछूं, हमेशा आप लोगों के लिए अवेलेबल हूं, यहाँ पर आप मैसेज डाल के पूछ सकते हैं। कोर्स की प्राइसिंग आपके सामने है 799, वैलिडिटी क्या है 6 महीने, कब से स्टार्ट हो रहा है सर? 12 जून से आप लोगों के लिए स्टार्ट किया जा रहा है, ठीक है जी। Now that's all for today session, take care.